Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग कर रहे हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो जो है मैसेज है, जिनके बारे में या जिस पर्सन के बारे में आप सोच रहे हैं वो आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। आपको जो है रीडिंग होने से पहले आपको जो है दो मिनट जो है आपको आंख बंद करके उस पर्सन को विजुअलाइज करना है और उनका नाम लेना है कि वो आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। तो दो मिनट का हम पॉज लेते हैं और दो मिनट बाद जो है मैं आपके लिए जो है यहाँ से मैसेज निकालूंगी कि आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं, आपके पर्सन आपको क्या मैसेज दे रहे हैं, ये हम देखेंगे। तो I hope आपने जो है उनका नाम सोच लिया होगा। तो आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाह रहे हैं ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। तो यहाँ पर जो पर्सन है वो आपको बोल रहे हैं I miss you a lot. आपके जो पर्सन है आपको बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके बारे में विचार कर रहे हैं, आपके बारे में ड्रीम्स देख रहे हैं और आपको याद कर रहे हैं। हो सकता है, और ये जो रीडिंग है वो उन्हीं लोगों के लिए है जो इनकी बातचीत बिल्कुल नहीं हो रही है या कम बातचीत हो रही है या जो सेपरेशन में है। तो आपके पर्सन जो है आपके जो पिछले आपके जो चैट हैं, जो आपके WhatsApp पे जो चैटिंग है, जो मैसेज आपने किए हैं वो पढ़ पढ़ कर आपको याद कर रहे हैं, साथ साथ जो है आपसे मिलने का सोच रहे हैं। जो नेक्स्ट मैसेज है वो है I afraid of losing you. तो यहाँ पर आपके जो पर्सन हैं वो आपको बोल रहे हैं कि वो आपको खोने से डरते हैं, उनको डर लगता है कि कहीं जो है आप जो है मूव ऑन ना कर जाओ या कोई और आपकी लाइफ में ना आ जाए। तो यहाँ पर आपके पर्सन आपको खोने से बहुत डर रहे हैं, उनको डर लग रहा है कि कहीं आप इस रिलेशनशिप को पूरी तरह से ख़त्म ना कर दो। जो नेक्स्ट हमारे पास मैसेज है वो है when I miss you I read our old conversation. तो यहाँ पर आपके पर्सन आपको बोल रहे हैं कि जब मैं आपको मिस करता हूँ, अभी मैंने आपको बोला था ना कि ओल्ड कन्वर्सेशन आपकी रीड करते हैं, तो वो आपकी ओल्ड कन्वर्सेशन जो है वो रीड कर रहे हैं। यहाँ पर जो नेक्स्ट मैसेज है वो है जनवरी फरवरी मार्च। हो सकता है जनवरी फरवरी मार्च जो आपका निकल गया हो, लास्ट टाइम आप इन मंथ में उनके साथ मिले हों, या ये मंथ जो है आप या आपके पर्सन का जो है वो बर्थडे आता हो। अप्रैल मई जून भी हो सकता है, हो सकता है आपकी लास्ट कन्वर्सेशन अप्रैल मई जून में हुई हो।
यहाँ पर जो मैसेज आया है वो आया है I would I would do anything just to hold your hand. तो यहाँ पर आपके पर्सन आपको बोल रहे हैं कि आपको पाने के लिए, आपका हाथ पकड़ने के लिए वो सब कुछ कर सकते हैं, वो सब कुछ जो है वो करने के लिए तैयार है। यहाँ पर जो मैसेज आया है वो आया है I could write poems on your neck with my lips. तो वो जो है आपके साथ कुछ लविंग मोमेंट जो है वो स्पेंड करना चाहते हैं, कुछ जो है प्यार के लम्हे जो है आपके साथ बिताना चाहते हैं। यहाँ पर जो नेक्स्ट जो मैसेज आ रहा है मैरिज मटेरियल। आपको ये पर्सन जो है वो मैरिज मटेरियल समझते हैं, वो आपसे मैरिज करना चाहते हैं, आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं और उन्होंने ये डिसाइड कर लिया है कि आप जो हो उनके स्पाउस या उनके जो है लाइफ पार्टनर बनने के लायक हो। वो आपको इस उस पर मतलब इस ओहदे पर जो है ले जाना चाहते हैं, या ये कह सकते हैं आपको स्पाउस मानते हैं या आपको अपनी फैमिली की तरह ट्रीट करते हैं या फैमिली मानते हैं। यहाँ पर आपके पर्सन आपको बोल रहे हैं please forgive me, I will never do it again, come back soon. तो जो कुछ भी हुआ उसके लिए आपके पर्सन आपको बोलना चाहते हैं कि अब वो कभी भी ऐसा नहीं करेंगे और आपके पास फिर से वापस आना चाहते हैं और वो अपनी गलती को रियलाइज़ कर रहे हैं, आपसे माफ़ी मांग रहे हैं और वो ये बोल रहे हैं कि आगे से वो ये गलती कभी नहीं करेंगे। यहाँ पर जो कार्ड आया है वो आया है, देखिए यहाँ पर, सॉरी मैसेज जो आया है, my heart beats for you at all times. आ, उनका जो दिल है वो हमेशा आपके लिए धड़कता है, हमेशा वो आपके बारे में सोचते हैं, आपके बारे में फील करते हैं और आपको मिस करते हैं। I am jealous when somebody see you. तो आपके पर्सन जलते भी हैं, उनको लगता है जब कोई आपको देखता है, जब कोई आपको हो सकता है सोशल मीडिया पर कोई आपके बारे में लाइक करता हो, कोई आपके बारे में कोई ब्यूटीफुल कमेंट करता हो, कोई भी बहुत पॉजिटिव कमेंट, लविंग कोई कमेंट आपके लिए करता हो, तो आपके पर्सन जो है बहुत जल जाते हैं। वो नहीं चाहते कि उनके अलावा कोई भी आपको अप्रिसिएट करे। तो यहाँ पर दो मैसेज हैं, एक मैसेज में दो मैसेज हैं। I am regretting to hurt you. उनको बहुत रिग्रेट हो रहा है कि उन्होंने आपका दिल दुखाया, वो बहुत रिग्रेट कर रहे हैं, उनको बहुत पछतावा हो रहा है जो कुछ भी आपके और उनके बीच में हुआ, बहुत हर्ट फील कर रहे हैं।
I am still fall in love with you. वो आपसे बोलना चाहते हैं कि वो फिर से आपसे जो है आपके साथ जो है लव रिलेशनशिप में आना चाहते हैं। नेक्स्ट जो मैसेज है आपके लिए वो ये है कि when I first meet you I honestly did not know you were gonna be this important. मतलब वो जब वो पहली बार मिले थे तो वो उनको नहीं पता था कि आप उनके लिए इतने महत्वपूर्ण हो जाओगे, आप उनके लिए इतने इम्पोर्टेंट हो जाओगे। नेक्स्ट जो मैसेज है वो ये है कि I can't wait for you any more. अब वो आपका बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं कर सकते और जल्द से जल्द आपसे मिलना चाहते हैं। यहाँ पर जो नेक्स्ट कार्ड है वो ये है कि सोलमेट कनेक्शन। आपसे जो ये पर्सन है वो आपसे एक सोलमेट कनेक्शन फील करते हैं, आपसे एक सोल कनेक्शन जो है वो उनको लगता है, फील होता है। तो ये थे मैसेज, तो ये थे वो मैसेज जो आपके पर्सन आपको देना चाहते थे, जिनके बारे में आप सोच रहे थे। I hope ये आपसे फुली रिजोनेट करे। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev.